हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel R K civil services study point पे। तो दोस्तों, जैसा कि बहुत सारे लोगों ने कहा था कि यह सर जो HIGH COURT का एआरओ की वैकेंसी आई है उसके लिए एक कोर्स शुरू किया जाए, तो जैसा कि हमने भी कहा था कि छः तारीख के बाद आप लोगों को इसके लिए एक कोर्स पूरा कंप्लीट शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों, इसी क्रम में बहुत ज़्यादा व्यस्तता थी, इस वजह से छः जनवरी के बाद जो एग्ज़ाम होने के बाद भी मैं जो है ये प्रोग्राम शुरू नहीं कर पाया, लेकिन अब से जो है ये प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। और हाँ, बहुत सारे लोगों की कन्फ्यूजन थी कि कंप्यूटर डिप्लोमा क्या चलेगा, क्या कंप्यूटर डिप्लोमा ट्रिपल सी मान्य है या ओ लेवल या बी सी ए क्या है, तो उसको ऑफिशियल आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। और साथ ही साथ जो है इस एग्ज़ाम की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्या जो है U P P S C A R O की तरह ही ये एग्ज़ाम है या कोई और स्ट्रेटजी इसमें अपनानी पड़ेगी। तो आइए दोस्तों पूरा डिटेल में देखते हैं क्या क्या स्ट्रेटजी है। और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती थी पीडीएफ देने के लिए, तो पीडीएफ के लिए मैंने कोशिश किया था और इंस्टा मोजो पर जो है वहाँ पे पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करने की कोशिश की थी इंस्टा मोजो पे, लेकिन वहाँ पे दिक्कत ये थी दोस्तों, प्रॉब्लम ये थी इंस्टा मोजो से कि जैसे ही वो लिंक पे आप क्लिक करते थे तो वहाँ पे बाई नाउ का ऑप्शन आ जाता था, बाई नाउ का ऑप्शन आ जाता था, तो लोगों को लगता था कि मैं यहाँ पे बेचकर बहुत सारा पैसा कमा रहा हूँ, जबकि दोस्तों वो टोटल फ्री था। वहाँ पे मैंने कोई भी कॉस्ट नहीं रखी थी, ज़ीरो ही था वो। इसी और मुझे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, इतने सारे ईमेल आते, जितने लोग उसको बाई करते ईमेल आते, तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। तो इसी क्रम में अब हमने जो है एक टेलीग्राम चैनल भी क्रिएट कर लिया है, उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा और जो बहुत ज़रूरी पीडीएफ होगी तो वहाँ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो यही आपको बताना था। आइए दोस्तों शुरू करते हैं ए आर ओ की जो वैकेंसी है उसकी कैसे पढ़ाई करना है और क्या-क्या करना है। आप लोग हमारे साथ बने रहिए, कोशिश किया जाएगा कि आपको पूरा मैटर दिया जाए। और हाँ, ये मैं बार-बार कह रहा हूँ, आप लोगों को अभी भी कह रहा हूँ कि एकदम किसी के भरोसे मत बैठ जाइए, किसी भी यूट्यूबर के भरोसे मत जाइए। कोई आपका ये नहीं कह सकता दावे के साथ कि हाँ सारी किताबें छोड़ दो बस मेरे चैनल को करो, तो वो जो है आप मत कीजिएगा, प्लीज़ प्लीज़ आप ऐसा मत कीजिए। बस केवल आप जो है यूट्यूब से हेल्प लीजिए और बुक से ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कीजिए। हाँ, यूट्यूब जो है जो अच्छे चैनल हैं वो आपको हेल्प करेंगे, लेकिन आप एकदम से यूट्यूब के भरोसे मत बैठ जाइएगा। हाँ, जो चीज़ें हैं आपको सहायता जो अच्छी लगने वाली वीडियो है कुछ देख सकते हैं, इससे आप हेल्प लीजिए और बुक से भी पढ़िए, बुक से भी आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जो कि आप लोग को जैसे पता होगा कि ये आठ तक इसकी लास्ट डेट थी, ये ख़त्म हो गई आठ जनवरी तक, और एग्ज़ाम भी जल्दी ही हो सकता है। तो आइए देख लेते हैं एआरओ की जो वैकेंसी है। तो इससे पहले एआरओ में ही आती है, अलग से डायरेक्ट इसमें आरओ की वैकेंसी नहीं आती HIGH COURT पे, और हर दो साल पे आती है। इसके पहले सोलह में भी आया था और फिर चौदह में भी आया था। तो बहुत जल्दी ज्वाइनिंग होती है दोस्तों, जैसे ही एग्ज़ाम देंगे आप बहुत जल्दी ये क्लियर हो जाएगा। मैक्सिमम आपको तीन से चार महीने ही लगेगा। तो देख लीजिए, तो टोटल जो है दो सौ सतहत्तर वैकेंसी है और ये छियालीस सौ ग्रेड पे का है। तो जिनका ग्रेड पे अच्छा नहीं है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो ये है कि आपको जो है बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, साथ ही साथ कंप्यूटर का डिप्लोमा या जो है डिग्री भी होनी चाहिए। तो ये हो गया मेन। अब देख लीजिए रिजर्वेशन की बात करें तो यहाँ पे एससी के लिए जो है अट्ठावन सीट है और एसटी के लिए पाँच सीट है और अनरिजर्व सीटें 140 है, ओबीसी के लिए चौहत्तर सीटें, टोटल जो है 277 सीट है। अब हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो वोमेन के लिए यहाँ पे महिलाओं के लिए भी 20 परसेंट सीटें हैं। तो जो वोमेन्स हैं, गर्ल्स हैं, गर्ल्स के लिए अच्छा चांस है इसमें। मेहनत कीजिए, अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मेरे जानने वाले अभी चार लोग जो है पिछले बार हुए थे, मेरा कोई कंप्यूटर डिप्लोमा नहीं था, इस वजह से मैं ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकता। तो आप लोग देख लीजिए इसको। इस बार मैंने जो है कंप्यूटर डिप्लोमा गेन कर लिया है तो मैंने अप्लाई किया है, लेकिन दोस्तों देखते हैं एग्ज़ाम दे पाते हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे आ, मेरे मेंस लगे हुए हैं साथ में। तो मेंस वहाँ पीसीएस का या आरओ मेंस, तो उसको मैं प्रेफर करूँगा। तो आइए देखते हैं दोस्तों इसमें और क्या-क्या वैकेंसीज़ हैं। तो इसमें क्वालिफ़िकेशन के लिए देख लीजिए, ये आपको आ, मैं अपने से नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं एआरओ के लिए। तो सबसे पहला है बैचलर डिग्री, ये कंपलसरी है, आपके पास होनी ही चाहिए। दूसरा यहाँ पे देखिए स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है कि diploma degree in computer science from recognised institution या यूनिवर्सिटी। अगर आपके पास कंप्यूटर साइंस में कोई डिप्लोमा या डिग्री है, डिग्री यानी बीसीए है, एमसीए कुछ भी अगर है तो आप जो है इसमें एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ अथवा अगर आपके पास ये नहीं है तो और ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए, लेकिन वो लेवल सर्टिफिकेट किससे होना चाहिए, नीलिट से होना चाहिए। या ये भी नहीं है तो अथवा यहाँ पे ट्रिपल सी सर्टिफिकेट भी होना चाहिए नीलिट से। तो ये सारी चीज़ें कंपलसरी आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा में अगर है तो निश्चित रूप से आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं, ज़रा भी डरने की बात नहीं है।
और हाँ, जो ऐसे ही इंस्टीट्यूट से फ़र्जी डिप्लोमा बनवा लेते हैं उनके लिए प्रॉब्लम होने जा रही है। सीधा सीधा आपको वेरी टाइपिंग के टाइम पे आपका डॉक्यूमेंट देखा जाएगा, अगर आपके पास नहीं रहेगा तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज। तो computer knowledge, data entry, word processing, इसका कोई डिप्लोमा नहीं होगा, बस ये आपको आना चाहिए। ना तो इसका कोई डिप्लोमा ना सर्टिफिकेट कुछ नहीं देखा जाएगा, बस आपको ये आना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन। प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन किसको प्रेफर किया जाएगा? अगर आप टी ए टेरिटोरियल आर्मी में हैं या बी सर्टिफिकेट आपके पास है तो आपको जो है प्रेफर किया जाएगा। एज की बात करें दोस्तों 21 से जो है 35 तक है कंप्यूटर डिप्लोमा। अब देखते हैं स्ट्रेटेजी, हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो स्ट्रेटेजी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर। सिलेक्शन प्रोसीजर दो स्टेज का एग्ज़ाम होगा। स्टेज वन में आपको 200 नंबर का एग्ज़ाम होगा और इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। ये सारी चीज़ें क्लियर कर लीजिए तो आप निश्चित रूप से बहुत स्वतंत्र होकर के अच्छे से एग्ज़ाम दे पाएंगे। निगेटिव मार्किंग कोई नहीं है और 150 क्वेश्चन रहेंगे आपको जो है, सॉरी 200 क्वेश्चन रहेंगे, 150 मिनट में आपको करने रहेंगे। और फिर आता है सेकंड स्टेज। अगर जितने लोग क्वालिफाई कर पाते हैं, लगभग सीट का तीन गुना लोग को बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए। तो टाइपिंग एग्ज़ाम आपको जो है स्पीड नहीं निकालनी है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप स्पीड नहीं निकाल पाएंगे तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। पार्टिकुलर स्पीड नहीं है, लेकिन आपको कुछ पैरा दिया जाएगा, उसको आपको टाइप करना रहेगा और ये 50 मार्क्स का होगा। हाँ दोस्तों, ये ज़रूरी है, 15 मिनट का टेस्ट होगा, लेकिन ये ज़रूरी है कि आपको कम से कम जो है 17 मार्क्स ले आने पड़ेंगे। अगर आप 17 मार्क्स ले आते हैं तभी आपको जो है सेकंड स्टेज यानी कंप्यूटर में क्वालिफाई माना जाएगा। और जो मेरिट बनेगी वो स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकंड दोनों को जोड़ करके मेरिट बनेगी। स्टेज फर्स्ट में मान लीजिए आप जो है 120 नंबर पाते हैं और यहाँ स्टेज सेकंड में आप टाइपिंग में जो है केवल जो है 30 नंबर ही पाते हैं, तो आपका टोटल जो है कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। कितने में? 250 में से। यही आपकी फाइनल मेरिट है और इसी से आपका सिलेक्शन होगा। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं सिलेबस के बारे में। कोई भी एग्ज़ाम हो उसकी स्ट्रेटजी, सबसे अच्छी स्ट्रेटजी यही होती है मेरे दोस्तों कि सबसे पहले उसका सिलेबस देख लिया जाए। आप सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िए। अगर जब आप जान जाएंगे क्या पढ़ नहीं पढ़ना है, क्योंकि मार्केट में और सब जगहों पे इतनी ज़्यादा स्टडी मटेरियल की भरमार है, यूट्यूब, फेसबुक और जो है साथ ही साथ जो है मार्केट कोचिंग, इतने ज़्यादा स्टडी मटेरियल हैं। आप जो है बहुत सारे स्टडी मटेरियल के बीच आपकी पूरी ऊर्जा जो है वेस्ट हो जाती है। तो आपको ये समझना है कि केवल हार्ड वर्क नहीं करना है, हमको स्मार्ट हमको स्मार्ट वर्क भी करना है। स्मार्ट वर्क कैसे होगा दोस्तों? प्रीवियस ईयर पेपर देखिए और साथ ही साथ जो है सिलेबस देखिए। सिलेबस आप दो तीन बार देखिए, मैं तो कहूँगा उसको प्रिंट करा के अपने टेबल के सामने जो है इसको पेस्ट कर लीजिए और इसको बार बार देखते रहिए और फिर उसमें टिक करते जाइए कि आपका क्या क्या हो गया। जैसे साइंस हो गया, हाँ, फिर उसके बाद इंडियन नेशनल मूवमेंट हो गया। ऐसे इस प्रकार आप पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आप सिलेक्शन हो जाएगा बहुत कम पढ़ के भी। तो स्टेज फर्स्ट में देखते हैं दोस्तों, 200 क्वेश्चन रहेंगे और ये 200 मार्क्स का रहेगा। एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का रहेगा और आपको जो है लगभग ढाई घंटे जो है मिलेंगे और ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा, ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा और इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो ये समझ लीजिए ये पीसीएस प्री वाला जो आप पढ़े थे वही है, या आरओ प्री के लिए जो पढ़े थे पीसीएस प्री, प्री का जो सिलेबस है वही सेम सिलेबस इसमें है। बस जो नई चीज़ें आई हैं ये देखिए आपको क्या क्या सेक्शन है। जनरल साइंस है, लगभग सबसे 10-10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जनरल साइंस है, हिस्ट्री ऑफ इंडिया है, इसके अलावा इंडियन नेशनल मूवमेंट है, Indian polity, economy and culture है। नेक्स्ट है जो है Indian agriculture, commerce and trade, commerce and trade है। इसके अलावा जो है पॉपुलेशन यानी अर्बनाइजेशन, इकोलॉजी, ये सब पढ़ना है इन इंडिया के कंसेप्ट में, मतलब जनसंख्या नगरीकरण भी पढ़ना है। नेक्स्ट है जो है world geography, geography and resources of India, मतलब विश्व का भूगोल और भारत का भूगोल भी पढ़ना है। इसके अलावा जो है current national and international event यानी करंट अफेयर भी इसमें पूछा जाएगा। नेक्स्ट है जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग, रीजनिंग पूछेगा। इसके अलावा जो है यूपी स्पेशल भी पूछा जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों ये बड़ा एक पोर्शन है इंग्लिश का, तो आप जो है general knowledge of general English and general Hindi of graduation level, तो हिंदी भी इसमें पूछेगा। लैंग्वेज की बात करें तो हिंदी पूछेगा और इंग्लिश पूछेगा। और हाँ दोस्तों, ये जैसे टेंथ लेवल की इंग्लिश नहीं रहेगी, बल्कि इसमें लिखा है ग्रेजुएशन लेवल होना चाहिए। तो आप लोग अच्छे तरीके से इसको पढ़ के जाइएगा। इंग्लिश का बहुत ज़्यादा वेटेज रहता है। एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, इसके अलावा इसमें कंप्यूटर के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश से लगभग जो है 40 से 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये पोर्शन आप तैयार कर लीजिए, आरओ से अलग यही आपको पढ़ना है। इसके अलावा मैथ और रीजनिंग पे थोड़ा सा ध्यान देना है, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा करना है, क्योंकि अगर आप उसको कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन जो है होने का संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप इंग्लिश पे ज़्यादा कमांड की, इंग्लिश थोड़ा सा देख लीजिए और कम से कम ग्रामर पोर्शन तो पूरा पढ़ के ही जाइए। बहुत जल्दी से एक बार रिवाइज कर लीजिए। और साथ ही दोस्तों सेकेंड स्टेज की बात करें तो अब आप टारगेट कितने बनाइए, तो 200 क्वेश्चन आएंगे। 200 क्वेश्चन में से कम से कम जो अभी तक कट ऑफ का अनुमान रहा है 130 से 135 रहा है, तो आप जो है ये सोचिए कि सब सेवेंटी परसेंट नंबर तो ले ही आए आप कम से कम, नहीं तो एक सौ, दो सौ में से आप 140 का जो है आंकड़ा लगाइए, 145, 145 का कट ऑफ आप लगाइए। कोशिश करिए कि आप 145 क्वेश्चन तक कर लें और बहुत कुछ आसानी से किया जा सकता है दोस्तों। आपको बस क्या करना है कि सिलेबस के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें पढ़नी है और पढ़नी क्या है, आपको सब पढ़ा पढ़ाया है, बस एक बार रिवीजन करना है बस, और करंट पे ध्यान देना है। सबसे जो की पॉइंट है, करंट अफेयर्स है, यूपी स्पेशल है, साइंस है, हिस्ट्री है और जियोग्राफी है, पॉलिटी है, ये सब बदलने वाले नहीं हैं, आप इसको रिवाइज कर लीजिए। ये मेन की पॉइंट है। अगर छः सात सेक्शन आप मजबूत कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपका हो जाएगा। और हिंदी, तो ये सारी चीज़ें आप अभी पढ़े थे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। आपको बस वही सारी नोट्स आप अपनी रिवीजन करनी है। और हाँ दोस्तों, हम लोग जो है एक प्रोग्राम शुरू करने जा रहे हैं। अब हम कोशिश करेंगे कि डेली जो है आपको एक एक वीडियो अपलोड किया जाए HIGH COURT ARO के लिए। तो आप निश्चिंत रहिए और जम के लगे रहिए। चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अपने सुझाव कमेंट में बताइए कि कौन-कौन से वीडियो किस टॉपिक पे अपलोड किया जाए। हमें इंतज़ार रहेगा। चलिए दोस्तों, तब तक के लिए ऑल the best. खूब मन लगा के पढ़ाई कीजिए। हम लोग हमेशा जो भी हो सकता है आपके साथ हमेशा हैं। Thank you इस वीडियो को देखने के लिए, thank you so much. और हाँ, इसका पीडीएफ जो है यहाँ पे लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ टेलीग्राम से आप जा कर के इसका पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.